Hi my beauties, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि dry sensitive स्किन वालों को कैसे अपना SKINcare रूटीन मेंटेन करना चाहिए और साथ में कौन-कौन से प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए। आई होप कि वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल हो। SENSITIVE स्किन जो होती है ना वो फोर टाइप्स के होते हैं। सबसे पहला आता है DRY SENSITIVE स्किन, उसके बाद ऑयली SENSITIVE, उसके बाद आपका कॉम्बिनेशन SENSITIVE और लास्ट जो आपका स्किन आता है वो है हाइपर, मतलब सुपर SENSITIVE होता है। उस पर आप कुछ भी अप्लाई करोगे ना आपको जलन होने लगेगी, साथ में पूरा चेहरा आपका लाल हो जाता है। इसीलिए उस टाइप के स्किन टाइप के लिए ना आपको डॉक्टर से ही सजेशन लेना चाहिए अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा SENSITIVE है तो। आज के वीडियो में जो मैं आपको प्रोडक्ट सजेस्ट करूँगी और SKINcare रूटीन मेंशन करूँगी वो है आपका सबसे पहला जो SENSITIVE होता है DRY SENSITIVE स्किन के लिए। अगर आपकी स्किन DRY SENSITIVE है तो आपको इस बात का अच्छे से ध्यान रखना होगा कि आपके स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइजेशन मिले। आप कोई भी फेस वॉश यूज़ करो, सीरम यूज़ करो या फिर सनस्क्रीन यूज़ करो, अच्छा सा मॉइस्चराइजर यूज़ करो, उसमें हाइलुरोनिक एसिड होना चाहिए, साथ में सेरामाइड होने चाहिए जो आपके स्किन को मॉइस्चराइजेशन प्रोवाइड करता है। सबसे पहले जो मैं आपको फेस वॉश सजेस्ट करना चाहूँगी वो है आपका एपीसोप का cleansing lotion for sensitive skin और SENSITIVE ड्राई स्किन। आप इस बात का हमेशा ध्यान रखिए, अगर आपकी स्किन जो है ड्राई है या फिर DRY SENSITIVE है, हमेशा ऐसा ही फेस वॉश यूज़ करें जो कि जेंटल हो और साथ में फेस आपका क्लींस करने के बाद भी ना वो आपके चेहरे को सॉफ्ट रखे। कभी भी ऑयल फ्री कोई भी क्लींजिंग बाम हो या फिर फेस वॉश हो यूज़ मत करना, वो आपके चेहरे को और ज़्यादा ड्राई कर देगा। तो इसकी सबसे खास बात यह है कि एस एल एस फ्री है, पैराबेन फ्री है, फ्रेगनेंस फ्री है, अल्कोहल फ्री है, साथ में आपका सोप फ्री है। तो इसको यूज़ करने के बाद आपको कोई भी इन्फेक्शन आपके चेहरे में नहीं होगा, आपके फेस को अच्छे से क्लीन करेगा, ऑयल भी निकालेगा, डर्ट भी निकालेगा, उसके बाद भी आपके चेहरे को स्मूथ, सॉफ्ट एंड सबल रखेगा। इसके अलावा आप चाहे तो सिंपल का फेस वॉश भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा काम करता है सारे SENSITIVE स्किन टाइप पे। फेस वॉश के बाद बात करते हैं फेस सीरम की। मैं जो फेस सीरम आपको सजेस्ट करूंगी, चाहे आपकी स्किन ड्राई हो या फिर SENSITIVE स्किन हो, आप वो यूज़ कर सकते हो। वो है आपका सिंपल का hyaluronic acid plus B five booster serum. इसमें zero point five percent hyaluronic acid है, साथ में वन परसेंट नाइसिनामाइड सीरम है। ये आपको सेवेंटी टू आवर्स तक आपके स्किन को अंदर तक हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है, आपके स्किन टेक्सचर को हेल्दी रखता है। साथ में ये आपका कलर फ्री है, परफ्यूम फ्री है और हार्श केमिकल फ्री है। तो आपके स्किन टाइप कोई भी हो आप तो यूज़ कर ही सकते हो। साथ में अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा SENSITIVE है या फिर DRY SENSITIVE है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। फेस सीरम के बाद बात करते हैं फेस मॉइस्चराइजर की। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि कोई भी मॉइस्चराइजर यूज़ करो या फिर फेस वॉश या फेस सीरम, उसमें अगर हाइलुरोनिक एसिड हो, उसके साथ सेरामाइड हो, तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा काम करता है अगर आपकी स्किन ड्राई है या फिर DRY SENSITIVE है। तो जो मैं आपको मॉइस्चराइजर सजेस्ट करूंगी वो है आपका डॉट एंड की का सेरामाइड और हाइलुरोनिक एसिड के साथ साथ राइस वाटर का ये मॉइस्चराइजर है। इसका जो टेक्सचर है बहुत ही क्रीमी टाइप का है और लाइट वेट है, बहुत ही जल्दी आपके स्किन में एब्जॉर्ब कर जाता है और साथ में ये आपका फ्रेगनेंस फ्री है क्योंकि इसमें राइस वाटर है तो ये ब्राइटनिंग का भी काम करता है। इसके अलावा दो और अफोर्डेबल रेंज में मॉइस्चराइजर है, आप चाहे तो उसे भी यूज़ करके देख सकते हो। सबसे पहले आपका सुगंधा का ये सेरामाइड मॉइस्चराइजर और इसके बाद है आपका द डर्माको का ये सेरामाइड एंड हाइलुरोनिक एसिड का मॉइस्चराइजर। ये दोनों मॉइस्चराइजर भी ना dry SENSITIVE हो या फिर ड्राई स्किन हो बहुत अच्छा काम करता है, तो आपके जो बजट में फिट बैठे उसे आप ट्राई करके देख सकते हो। मॉइस्चराइजर के बाद बात करते हैं सनस्क्रीन की। जो सनस्क्रीन मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगी वो है आपका न्यूट्रोजेना का ये जिंक सनस्क्रीन। ये एस पी एफ फिफ्टी है, साथ में पी ए ट्रिपल प्लस है, ये मिनरल सनस्क्रीन है। तो अगर आप प्रेग्नेंट हो या फिर ब्रेस्ट फीडिंग में हो तो भी आप इसे यूज़ करके देख सकते हो। SENSITIVE स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, dry SENSITIVE भी यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो आप इसे फेस के साथ बॉडी में भी अप्लाई कर सकते हो। बहुत ज़्यादा लाइट वेट नहीं है, लेकिन वो अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब करने के बाद ना बहुत ही सेट हो जाता है आपके स्किन में, तो आपको हेवी वेट सा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने कोई बहुत ही मोटी सी लेयर लगा रखी है और साथ में आपको ड्राई सा भी फील नहीं होगा। तो ये थे dry SENSITIVE के लिए कुछ skin care product. I hope कि आपके लिए यूजफुल हो। अब बात करते हैं कि आपको अपना SKINCARE रूटीन कैसे मेंटेन करना चाहिए। अगर आपकी स्किन ड्राई है या फिर ऑयली है, उसके साथ साथ अगर आपकी स्किन SENSITIVE है तो आपको कम से कम प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। सुबह में आपको फेस वॉश करना है, उसके बाद मॉइस्चराइजर, या फिर मॉइस्चराइजर से पहले आप सीरम यूज़ कर लो, उसके बाद मॉइस्चराइजर यूज़ करो, उसके बाद सनस्क्रीन यूज़ करो, बस इतना ही काफ़ी है। नाइट SKINCARE रूटीन में आपको करना इतना होगा, सबसे पहले फेस वॉश करोगे, उसके बाद सीरम अप्लाई करोगे, सीरम अप्लाई के तुरंत बाद ही आपको मॉइस्चराइजर लगाना है, जिससे आपका जो हाइड्रेशन है या फिर मॉइस्चराइजेशन है ना वो आपके स्किन के अंदर तक पहुंच जाए और पूरी रात आपके स्किन को सॉफ्ट, सपल एंड स्मूथ रखे। जब मैंने लास्ट टाइम जो मैंने कुछ महीने पहले SENSITIVE स्किन का एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें बहुत लोगों का ये कमेंट है कि SENSITIVE स्किन के लिए आप कोई मेकअप प्रोडक्ट बताइए। SENSITIVE स्किन के लिए ना कोई अलग से मेकअप प्रोडक्ट नहीं आता है, बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कोई भी मेकअप प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले आपके चेहरे को आप अच्छे से SKINCARE कर लो। उसके बाद जो मिनिमम जो कवरेज वाला होता है ना, जैसे हाई कवरेज वाला या फुल कवरेज फाउंडेशन या फिर कंसीलर यूज़ मत करना, जो नॉर्मल वाले होते हैं ना वो यूज़ करना, और जितना हो सके कम फाउंडेशन, कंसीलर या फिर पाउडर यूज़ करना, वो आपके स्किन के लिए बेस्ट होगा, क्योंकि SENSITIVE स्किन के लिए अलग से मार्केट में कोई भी मेकअप प्रोडक्ट नहीं है। I am so sorry. I hope कि ये वीडियो dry sensitive स्किन वालों के लिए बहुत यूजफुल हो। इस वीडियो में मैंने आपको जितने सारे प्रोडक्ट दिखाए हैं ना, उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप चाहे तो उस लिंक से क्लिक करके परचेस कर सकते हो, या फिर आपको अपने घर के आसपास किसी भी ब्यूटी शॉप से भी मिल जाएगा। बस इस बात का ध्यान रखना कि SKINCARE रूटीन अच्छे से मेंटेन करना। मिलती हूँ बहुत जल्द ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। बाय, लव यू ऑल।